बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone. Today we are going to discuss Indus Valley Civilization. आज की इस वीडियो में हमने इसका इंट्रोडक्शन देखना है, geographical area of Indus Valley Civilization देखना है, मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा और कौन से रूलर रहे इंडस वैली की सिटीजन सिटीज़ के। उसके अलावा कैरेक्टरिस्टिक्स देखने हैं जिनमें से art of construction, pots, ornaments, animal, weapon, food, toy, civilization, dress, trade and commerce, Gandhara और उनके क्या बिलीफ्स थे, इसके बारे में आज की इस वीडियो में डिस्कस करना है। जो बुक मैं इस्तेमाल कर रही हूँ वो हादी पाक स्टडीज़ की बुक है और इसके अंदर ये चैप्टर नंबर थ्री है। पहले दो चैप्टर ऑलरेडी इसी यूट्यूब चैनल पर मौजूद होंगे, आपको आप वो भी देख सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। इंडस, ये जो चैप्टर है इसका नाम है पीपल एंड लैंड और इसका जो पहला पॉइंट है वो है INDUS VALLEY CIVILIZATION. Indus river बहुत पुराना एक रिवर है और उसके इर्द गिर्द बसने वाली सिविलाइजेशन को INDUS VALLEY CIVILIZATION कहते हैं। इसके अलावा इसकी बहुत सारी शाखें या छोटी ब्रांचेज या यूँ कहें छोटी नहरें भी निकलती हैं, उसके इर्द गिर्द बसने वाले कबीलों को भी INDUS VALLEY CIVILIZATION कहते हैं। जो मेन दरिया है, जो जगह है, वो वहाँ पे बहुत ज़्यादा सिविलाइजेशन थी, इसलिए उसको अर्बन सिविलाइजेशन कहते थे। यानी कि छोटे छोटे कबीले आबाद नहीं थे, कई कबीले एक जगह पे आबाद थे। और ये कोई बात है पाँच हज़ार साल पुरानी। जब पाँच हज़ार साल पुरानी बात है, इसके अलावा एक ये INDUS VALLEY CIVILIZATION मौजूद थी इंडस रिवर के करीब, इसके अलावा मीसोपोटेमिया मौजूद था और इजिप्ट में भी सिविलाइजेशन मौजूद थी। तो ये वो पुरानी सिविलाइजेशन है जो पाँच हज़ार साल पुरानी है और इनको डिस्ट्रॉय हुए हुए भी दो हज़ार पाँच सौ साल गुजर चुके हैं। अब इस दरिया के इर्द गिर्द जो सिविलाइजेशन बनाई गई उसको INDUS VALLEY CIVILIZATION कहते हैं। और ये क्यों तबाह हुई थी? इस वजह से क्योंकि फ्लड्स आ गए थे, बहुत ज़्यादा पानी आ गया था। इन पर बहुत सारी मूवीज़ भी बनी हुई हैं जिसमें दिखाते हैं कि फ्लड की वजह से ये जो वैली है जो दरिया के किनारे बनाई गई थी ये बिल्कुल बर्बाद हो गई थी। यहाँ के जो लोग थे वो उनके पास बहुत ज़्यादा क्राफ्टी थे, वो हाथ से चीज़ें बना लेते थे, पक्के घर बनाया करते थे, क्योंकि पहले तो लोग पुराने घर बनाते थे। आप टाइम पीरियड तसव्वुर करें आज से पाँच पाँच हज़ार साल पुराना, तो लोग क्या करते थे, जानवरों पे सफ़र करते थे, इनके पास कार्ट्स मौजूद थी। इन्होंने मेटल का यूज़ करना स्टार्ट कर दिया था जिसमें से कॉपर, जिंक, टिन जैसी चीज़ों की इन्होंने मोहरें बना ली थी, करेंसीज यूज़ कर रहे थे, गोल्ड को यूज़ कर रहे थे, इवन के जो तलवारें वगैरह हैं वो ट्रेड स्टार्ट कर दी थी इन्होंने। और इनकी जो आज तक बकाया जात मौजूद हैं, जो इम्पोर्टेंट साइट्स मौजूद हैं जिनको डिस्कवर किया गया था नाइनटीन ट्वेंटी के अंदर, मोहनजोदाड़ो जो है सिंध के अंदर और हड़प्पा पंजाब के अंदर ये आ, मिल चुकी हैं। यानी कि ये वो चीज़ें हैं जो ज़मीन से खोद के निकाली गई हैं, ये सिविलाइजेशन ज़मीन के नीचे दब गई थी। ऑब्वियसली लोग तो माइग्रेट कर गए होंगे, पुराने घर, पुराने बर्तन, जो चीज़ें वो छोड़ के सैलाब के टाइम पे भागे होंगे, वो चीज़ें मिल गई हैं। अगर इसकी आइडियल मैं लोकेशन आपको बताऊं तो लाड़काना से 27 किलोमीटर दूर जो है वो मोहनजोदाड़ो है और हड़प्पा जो है वो 24 किलोमीटर दूर है साहिवाल से। इन दोनों सिटीज़ का आपस में जो डिस्टेंस बनता है वो 650 किलोमीटर बनता है और ये दोनों वो सिविलाइजेशन है जो किस रिवर के करीब थी? इंडस रिवर के करीब थी। ये जो इंडस रिवर है ये कोई छोटा रिवर नहीं है, ये बहुत बड़ा रिवर है और सब कॉन्टिनेंट के बड़े पार्ट्स को टच करके गुजरता है, जैसे कि नॉर्दर्न इंडिया को टच करके गुजरता है, अफगानिस्तान, ईरान, बलूचिस्तान, उत्तर प्रदेश, नॉर्थ ईस्ट अफगानिस्तान, इनसे होता हुआ गुजरता है। पाकिस्तान में अगर देखें तो नॉर्दर्न वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस जो है उसकी तरफ से आता है, यानी कि इसको सिर्फ एक कंट्री नहीं, इतनी कंट्रीज टच कर रही हैं। अब जैसे पाकिस्तान के अंदर मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा की सिविलाइजेशन मिलती है, इसके अलावा अफ़गानिस्तान के अंदर छोटी कॉलोनीज़ मिलती हैं इनकी, तुर्कमेनिस्तान और गुजरात के अंदर छोटी छोटी स्मॉल कॉलोनीज़ मिलती हैं और उन्होंने छोटी छोटी सिविलाइजेशन बनाई हुई थी। अगर पाकिस्तान के मोहनजोदाड़ो के बारे में बात करें तो मोहनजोदाड़ो का मतलब होता है सिटी ऑफ डेड, यानी कि मुर्दा लोगों की सिटी, और ये एक ऐसी आर्कियोलॉजिकल साइट है जो पाकिस्तान सिंध में वाक़ है। इसको अगर देखा जाए कि कब बनी थी तो छब्बीस हज़ार साल पहले बनी। इंडस वैली की सबसे बड़ी सिविलाइजेशन यानी कि इंडस जो दरिया था उसकी सबसे बड़ी सिविलाइजेशन जो है वो मोहनजोदाड़ो ही थी। और मोहनजोदाड़ो इतनी पुरानी सिविलाइजेशन है कि जब मीसोपोटेमिया के लोग, क्रीट के लोग, इजिप्ट के लोग अपनी सिविलाइजेशन देख रहे थे तो यहाँ पे भी मीसोपोटेमिया, यहाँ पे भी मोहनजोदाड़ो के लोग अपनी सिविलाइजेशन देख रहे थे। और इसको डिस्कवर किया गया था 1922 के अंदर। 1922 के अंदर सर जॉन मार्शल थे, ये एक ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट थे, इन्होंने इसके रिमेन्स ज़मीन से खोद के निकाले थे और बताया था कि ये प्री प्लान्ड और अर्बन सिटी है पाँच हज़ार साल पुरानी। और उन्होंने कहा, उन्होंने बताया कि ये कितनी एडवांस थी, इस बारे में सारी बातें बताई। अगर हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में बात करें तो ये एक ऐसी आर्कियोलॉजिकल साइट है, इंडस वैली की सिविलाइजेशन है जो कि पंजाब के अंदर वाक़, नॉर्दर्न पार्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर है और ये twenty five, twenty four kilometre west में वाक़ है साहिवाल से। ये भी 1920 को डिस्कवर की गई थी और इसको भी सर मार्शल ने डिस्कवर किया था। प्रॉब्लम ये है हमारे पाकिस्तान के अंदर कि अगर हमारे पास कोई हिस्ट्री की चीज़ मौजूद भी है तो उसको डिस्कवर करने के लिए हमें एक फॉरेनर चाहिए, हमारे अपनी गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं करती। दूसरी बात यह है कि अगर कोई बाहर का बंदा उसको डिस्कवर कर भी जाए तो उसको बकाया जात को महफूज नहीं किया जा सकता। इस टाइम पीरियड के अंदर सैलाब की वजह से मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के जो सिविलाइजेशन के रिमेनिंग पार्ट्स मिले थे आर्कियोलॉजिकल साइट्स के तौर पे, आर्टिफैक्ट्स के तौर पे, अब वो बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो चुके हैं। यानी कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट इतनी नाअहल है कि वो उन आर्कियोलॉजिकल साइट्स को रिस्टोर तो क्या करती, उनको सेव भी नहीं कर सकती। अगर इंडस सिटीज़ के रूलर के बारे में बात करें तो यहाँ पे बाकायदा गवर्नमेंट का सिस्टम था। गवर्नमेंट का इस तरह सिस्टम था जो रिलीजियस और मिलिट्री अफेयर्स को देखा करते थे। इसके अलावा आपको मॉन्यूमेंट्स एज सच मिलते हैं कि यहाँ पे कोई कॉमनर रूलर नहीं होते थे बल्कि एलीट क्लास रूलर होती थी। अगर यहाँ पे वेपन्स वगैरह देखे जाएँ तो वो नहीं मिलते, लेकिन स्टिल यहाँ पे कुछ तलवार वगैरह का ईजाद हो चुका था, इन ची, ये चीज़ें मिल जाती हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको मेटल सील्स मिलती हैं जिन पे एनिमल के सिंबल थे, राइटिंग्स मिलती हैं, मोन्यूमेंट्स मिलते हैं जो औरतें जेवरात वगैरह पहना करती थी। इसके अलावा कबीलों के डिफरेंट सिटीज़ के डिफरेंट सदर हुआ करते थे, यानी कि मोनार्क हुआ करते थे। इसके अलावा एलीट क्लास का ग्रुप होता था जो कि चीज़ों को प्लान करता था, एग्जीक्यूट कराता था और गवर्न कराता था। स्ट्रीट्स और हाउसिंग वगैरह जो थी, वेल्स और ड्रेनेज सिस्टम बहुत पक्का और अच्छा बनाया हुआ था, जैसे कि एक अर्बन सिटी के अंदर मौजूद होता है। इसके अलावा आपको यहाँ पे लीडर्स मिलेंगे, पॉलिटिकल लीडर्स भी मिलेंगे और जैसे कि एक जिरगा सिस्टम होता है, जिरगा सिस्टम था इनके पास। डिफरेंट लीडर्स जो थे उनके अपने अपने एक छोटी छोटी सेनेट थी और उस उनके पास उनको डिफरेंट सील्स दी जाती थी उनकी आइडेंटिफिकेशन के लिए। इसके अलावा जब आप देखते हैं इन सिविलाइजेशन को तो आपको यहाँ पे पोट्री मिलेगी, ऑर्नामेंट्स, मेटल टूल मिलेंगे, हैंडीक्राफ्ट्स के टूल मिलेंगे। और अगर आप करेक्टराइजेशन देखें तो आर्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। ये वो टाइम पीरियड है जो पाँच हज़ार साल पुराना है, यानी कि जब लोग एनिमल पे डिपेंड करते थे, नेचुरल फिनोमेना पे डिपेंड करते थे, इंस्टीट्यूशन तो कोई होगा ही नहीं, नॉलेज का भी जो सोर्स था वह इंसान खुद ही था। उस टाइम पीरियड के अंदर ये सिटी ऐसी बनाई थी जो अकॉर्डिंग टू मैप बनाई गई थी और इस सिटी का मैप भी मौजूद था। House, street, road, drainage system, bathroom, market, even के घर के अंदर जो सेटिंग बनाई जाती थी, रूम्स वगैरह, उनको मैप के अकॉर्डिंग बनाया जाता था। अदर मुख्तलिफ बिल्डिंग्स मौजूद थी, घर तो प्री प्लान थे ही, अदर लोकल बिल्डिंग्स भी बनाई जाती थी जिनमें कोशिश जिनमें ऐसी ब्रिक्स यूज़ की गई जो आजकल के दौर पे इस्तेमाल करते हैं, बर्न ब्रिक्स जिनको कहती हैं। मड को जब हीट करते थे उसके बाद उसको पक्का करते थे और फिर घर बनाए जाते थे, जो कि आपको आजकल के ज़माने में जैसे गांव के घर होते हैं। इसके अलावा हाइजीन का सिस्टम प्रिंसिपल बनाने की कोशिश की गई, क्योंकि ड्रेनेज का इस तरीके से सिस्टम बनाया जाता था कि फुजला पानी जो है वो नालियों के ज़रिए बह के जाता था, तो ये हाइजीन प्रॉपर प्रिंसिपल बनाए गए। वेंटिलेशन का सिस्टम घर के अंदर रखा जाता था कि घर जो है कुशादा हो, हवा आए जाए, पास हो। और इस बात में कोई भी शक नहीं है कि INDUS VALLEY CIVILIZATION जो है उसके अंदर इंसान बहुत ज़्यादा हद तक एक प्रिमिटिव एज से निकल चुका था और वो तरक्की कर चुका था। अगर आपको खाने पीने का बर्तन के बारे में बताया जाए तो कप्स, केटल और डिशेस वगैरह मिलती थी जो मट्टी से बनी होती थी। मट्टी भी इस तरह की जो पकाई जाती थी भट्टी के अंदर। इसके अलावा आपको डोमेस्टिक डेली यूज़ के लिए कॉपर और ब्रॉन्ज के भी सामान मिल जाएंगे। ऑर्नामेंट्स का अगर जिक्र किया जाए तो गार्लैंड, बैंगल, इयररिंग जो औरतें आजकल की औरतें चीज़ें पहनती हैं वो मिलती हैं। स्पेशली आइवरी का काम मिलता था। आइवरी आइवरी होते हैं जो हाथी के दांत होते हैं, उनकी बोन से और डिफरेंट एनिमल्स की जो स्पेशल पार्ट्स होते हैं उनसे ऑर्नामेंट्स बनाए जाते थे। एनिमल वगैरह को देखा जाए तो डोमेस्टिक एनिमल भी मौजूद थे, ऐसे एनिमल भी मौजूद थे जो खाने के लिए इस्तेमाल किए जाते थे, ऐसे जो जंगली भी रखे जाते थे, एज अ पेट भी मौजूद थे। इस टाइम पीरियड की औरतों के पास पेट होते थे बाकायदा।
इसके अलावा ये ट्रेड भी करते थे, यानी कि गोश्त बेचा भी करते थे। अगर वेपन्स का जिक्र किया जाए तो इन्होंने सॉर्ड्स वगैरह दरियाफ्त, एक्सिस वगैरह, नाइफ्स वगैरह बना ली थी, डैगर वगैरह इस्तेमाल करते थे और वो बनाते थे कॉपर और ब्राउन्स का, यानी कि मजबूत होता था, मट्टी का या लकड़ी का नहीं होता था। अच्छी तरीके से उन्होंने वेपन्स बनाना स्टार्ट कर दिए थे। अगर फूड के बारे में जिक्र किया जाए तो हमेशा से फूड अच्छा रहा है, फ़िश, वीट, हर तरह के बारले वगैरह ये खाया करते थे, गंदम, अनाज, खजूरें, जितने भी फ्रूट्स मेवाजात होते हैं वो सारी इस टाइम पे मिलते थे। इवन कि इस टाइम पीरियड के अंदर मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा के जो बच्चे होते थे उनके पास खेलने के लिए टॉयज़ मौजूद थे जो कि मिट्टी से, भूसे से और लकड़ी से बनाए जाते थे, यानी कि अपने बच्चों की तरफ ये आप इनकी सिविलाइजेशन का जो हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उसको नोट करें कि बच्चों के टॉयज़ तक बनाते थे। कल्टीवेशन के लिए प्रॉपर सिस्टम इन्होंने बनाया हुआ था। इनके अलग अलग खेत थे, कॉटन का अलहदा था, वीट का अलहदा था और उसके अंदर वाटर का सिस्टम इन्होंने अलहदा रखा हुआ था। इवन के पानी सप्लाई करने के लिए स्पिनिंग व्हील का यूज़ करते थे। अगर ड्रेसेस का जिक्र किया जाए तो अच्छा लिबास पहना करते थे, लहंगा चोली पहना करते थे और औरतें ज़ाहिर बात है जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं उनको कवर करते हैं, उनके लिए कॉटन और सिल्क जैसे चीज़ों को यूज़ करते थे। और इनकी जो सूट्स वगैरह थे या जो ये ड्रेसेस पहनते थे उनको सिया जाता था और उनके ऊपर एम्ब्रॉयडरी की जाती थी। इसके अलावा ट्रेड और कॉमर्स को अगर देखा जाए तो INDUS VALLEY CIVILIZATION आप यूँ कह लें कि ये हब था। यहाँ पे दूर दराज के लोग आते थे, मेले को एंजॉय करते थे, अपनी चीज़ें लेके आते थे और चीज़ों को सेल करते थे। बाकायदा मार्केट लगाई जाती थी जिनके अंदर चीज़ों को बेचा जाता था, मेटल बिकते थे और दूसरे ममालिक यानी कि उस वक्त तो इतने बॉर्डर्स नहीं होते थे लेकिन स्टिल अफगानिस्तान, ईरान और सेंट्रल एशिया के लोग यहाँ पे आया करते थे और अपनी चीज़ों का ट्रेड किया करते थे। अगर बिलीव का सिस्टम देखा जाए तो ये बुतों की पुजारी थे, बुतों के अलावा मेटल और स्टोन को पूजा करते थे। इनकी जो दोनों सिटीज़ के अंदर रून्स मिलते हैं तो ये सन को, मून को, स्टार को भी वर्शिप किया करते थे। कलेक्टिवली आप कह सकते हैं कि जो हिंदू बिलीव था वो यहाँ पे मिलता है। इसके अलावा गंधारा, गंधारा एक किंगडम था जो कि नॉर्दर्न पाकिस्तान के एरिया के अंदर ही मिलता है, यानी कि इंडस वैली के सबसे करीब जो सिविलाइजेशन मौजूद थी वो गंधारा की थी। इसका रीजन अब पेशावर के अंदर नज़र आता है। इसके अलावा गंधारा जो है वो अब इस टाइम पीरियड में अगर देखा जाए तो टेक्सला के अंदर मिलता है और टेक्सला से भी फोर्टी किलोमीटर अवे है पिंडी की तरफ, पेशावर वाली साइड के ऊपर। गंधारा भी एक एक्सेलेंट सिविलाइजेशन थी जो कि INDUS VALLEY CIVILIZATION को टक्कर दिया करती थी। ये भी दो हज़ार पाँच सौ साल पुरानी थी और गंधारा सिविलाइजेशन इक्वली ही रहती थी INDUS VALLEY CIVILIZATION के अकॉर्डिंग। इनका आर्ट भी वैसा था, इनका स्टोन भी वैसा था, इनके पास जो गवर्नमेंट का सिस्टम है वो भी वैसा था, इनके पास भी लोग आया करते थे, यानी कि एक दो सिविलाइजेशन साथ साथ चल रही थी INDUS VALLEY CIVILIZATION की, एक तो मोहनजोदाड़ो और दूसरा ये गंधारा। इवन कि एक मूवी भी आई थी अशोका, उसके अंदर अशोका एक बुद्धिस्ट दिखाया जाता है जो कि कॉन्कर करता है डिफरेंट जगहों को, वो इस गंधारा का ही था।
मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा जैसे कि पानी का फ्लड का शिकार हो गए थे, तो गंधारा सिविलाइजेशन जो है उसमें इन्वेडर्स ने हमला कर दिया था। सेंट्रल एशिया, ग्रीक और ईरान, अफगानिस्तान के लोगों मिक्सचर था इन लोगों का। इन पे जब हमला किया गया तो फॉरेनर्स ने जब इनको हमला किया तो उन्होंने ये सिविलाइजेशन बर्बाद की। स्टिल इसके बकाया जात मिल जाते हैं जिनको आज भी म्यूज़ियम में रखा गया। और अगर आप टेक्सला का म्यूज़ियम को विज़िट करेंगे तो आपको गंधारा सिविलाइजेशन के रिमेनिंग्स वहाँ पे मिलेंगे। उम्मीद है कि INDUS VALLEY CIVILIZATION जितनी मौजूद थी, मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा और ये गंधारा, ये आपको समझ आ गई होगी, इनके थोड़ा सा आइडिया हो गया होगा। नोट्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगली वीडियो तक के लिए ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।